हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई लाइफ बड़ी मैं हूँ आपकी होस्ट फ्रम माई लाइफ बड़ी सारी फ्रेंड्स मैंने बहुत दिनों से वीडियो नहीं अपलोड किया था क्योंकि weekends में बहुत काम होता है friends कभी घर का काम होता है साफ सफाई वगएरा और you know कभी-कभी हम लोग weekend में native place को भी travel करते हैं so sorry friends लगता है मुझे कि आप लोगों ने बहुत इंतजार किया होगा हमारे videos का तो चलिए देखते हैं आज का video so friends यह है trench coat so मैंने dad से request किया था बहुत बहुत दिनों पहले you know literally कि बहुत सालों पहले मैंने dad को request किया था कि मुझे trench coat बनाई है so dad बहुत busy हुआ करते थे so मैं और मैं क्या है कि only winters में मैं याद किया करती थी जब मुझे ठंड लगती थी तो तब ही मैं याद किया करती थी कि मुझे trench coat चाहिए और dad busy होते थे फिर वो शिलाई नहीं करते थे ठीक है जल्दी जल्दी winter चला जाता था फिर summer आ जाता था तो जरूत नहीं पड़ती थी so ऐसे करते हुए कुछ साल यूनों बीच गए अभी जो है dad थोड़ा free है dad को थोड़ा सा फ्रैक्चर हुआ था तो अभी dad free है और ऑप सेट भी थे fracture की वज़े से तो मैंने dad को यूनों motivate किया कि मुझे trench coat सीए आप बहुत दिन से pending रखे हो अभी जैसे आपका फ्रैक्टर ठीक हो गया है जल से जल मुझे trench coat सीजिए बना दीजिए तो डैड ने क्या किया कि dad भी motivated थे और उनके पास time भी था तो यह बन रहा है फ्रेंड से देख सकते हो आप यह five thread overlock है sleeves के लिए ताकि तागे ना निकले और यह है हमारी जुकी मिशीन सीविंग मिशीन यह जुकी इसलिए यूनो फेमस है क्योंकि यह पाव पे चलती है और जली जली सिलाई करती है as opposed to the manual सीविंग मिशीन जहां पर हमें पैडल मारना पड़ता है पैरों से सो वो थोड़ा slow होती है बट मुझे यह चलाना नहीं आती फ्रेंट्स जुकी मिशीन I am bad at it और माम ने भी मुझे यूनो जब भी सीखने उतना प्रिफ्रेंस नहीं दिया क्योंकि माम डरती है कि कहीं मैं हाथ पर या उंगलियों पर ना चला दूं क्योंकि उस पर अच्छा बैलन्स और experience होना चाहिए मुझे तो वो मा पैडल वाली ही चलानी आती है बट I am good at it like हाँ पैडल वाली मैं मैं मैंनेज कर सकती हूं विताओट पाव तो वहां पे मैं थोड़ा सी सकती हूं और देखे फ्रेंट्स यह है जो की मिशेन इस फेमस इन बैंगलूरू you know so dad you know बना रहे है मेरा ट्रेंच कोट so मैंने यह बिस्केट कलर या क्रेम कलर का फैब्रिक चूज किया है जो बहुत फेमस है ट्रेंच कोट के लिए डैड अभी कॉलर बना रहे है फ्रेंट्स और डैड बहुत अच्छे एक्सपीरियंस है इस टेलरिंग में और डिजाइनिंग में कपड़ों की डिजाइनिंग इन्टरनेट से जो भी हम डिजाइन बता दें वह वैसे बना कर देते हैं और कॉलेज डेज और स्कूल डेज में तो हमारे लिए बहुत सारे वेस्ट कोट्स और जीन्स जीन्स वित गुट डिजाइन्स यूनिक डिजाइन्स बनाया करते थे मेरे कॉलेज में तो मैं डैड के बनाये हुए और मॉम के बनाये हुए ही कपड़े पहना करती थी और बहुत अच्छे अच्छे बनाते थे दाइर को थोड़ी दिखत हुए है हाथ की वजए से बट इस नाजबल अट अफ्र फ्रैक्ट्टर इस फर्स वन इस डिजाइनिंग अगर पर इंग पर फ्रेंट्स हम लोग एक कांटेस भी लेकर आ रहे हैं माई लाइफ बड़ी पर खुलकर कमेंट्स की जियेगा और प्राइज जितियेगा युनोउ फ्रेंट्स प्लीज कमेंट व पड़ी आ एंड प्राइज आंद अनरे लाइफ बड़ी देखेंगे किस्ने ज्यादा कमेंट किया है और व उचस्ताराइब को और ज्यादा कमेंट किया है उनको रहाग हम लोग व एंड़ अप अध मन्त कुछ गूरीस देंगे कि यह बना रहे हैं और यह बना रहे हैं और यह बना कर जैसे मैंने पिक्चर बताया था जो स्लीज बने हैं वह अल्रेडी साइड में रखे हुए हैं अब यह कॉलर बना रहे हैं मैंने एक्चवाली एक अनलाइन वेब साइट पर एक छोटा सा इक टेजटन लेक ईग जायक ट्रेंच कोट नहीं था अब लंग लेंध तो ट्रेंच कोट जैसा था और डिजाइन जो और होता है वह भी वैसे ही था लेकिन फैब्रिक जो है उसमें exact trench coat मुझे मिला नहीं out of stock था तो मैंने यह वाला लिया जहां पर it was similar to a trench coat but वहां पर जो फैब्रिक है वह वैसे यूनो अच्छा गाड़ा वाला नहीं था so it was made of you know polyester जो की resemble कर रहा था marble यह जो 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 थीक लग रहा था था और ऐसा था तो वह जो है क्योंकि उसकी ठीकनेस ऐसे जो suiting वाली फैब्रिक होती है इस तरह की ठीकनेस नहीं थी तो थीक लग रहा था लड़कियों के लिए बट यूनो वह जो stiffness और वह जो ट्रेंच कोट दे सकता है वह तो नहीं था बट मुझे लगा कि एक यूनो एक लॉंग ओवर कोट की तरह लग रहा था यहां पर जो डाड में फैब्रिक लिया है यह स्यूटिंग फैब्रिक है फ्रेंस इससे जो है जो ट्रॉजर बनाते हैं उस तरह का जो गाड़ा फैब्रिक होता है उस तरह का फैब्रिक में बना रहे हैं तो इससे क्या है कि हमारा ट्रेंच कोट अच्छे से कड़क यूनो के कंपारिजन में I was so excited friends actually मैंने डैड को पांच सल बहले बताया था ठीक है कि ट्रेंच को बना है चार सल पहले डैड हमेशा बीजी थे और बीच में यूनों कोविड आगया था तो हम लोग सब दूर थे दूसरे शहर में थे तो अभी फाइनली डैड को यूनों मुखा मिला ह है और हमें भी मुखा मिला है ट्रेंच कोट पहनने का हुआ है तो फ्रेंच आल्मोस्ट कॉलर बन गया है इस तरह से डैड ने क्रॉस सिलाई डाली थी देखिए फ्रेंच हमारा कॉलर बन चुका है और ओंडी स्लीज लगाना बाखी है यह लेंद और पॉकेट्स बीज बन चुके हैं देखिएगा सिर्फ यहां पर स्लीज लगाना बाखी है बहुत अच्छा लग रहा है तो डैड अभी स्लीज भी लगा रहे हैं फ्रेंच ये अम एक्साइट की कम मेरा ट्रेंच कोट रेडी होगा और मैकप पहनूंगी स्लीज को इस तरह से जिस तरह से डैड ने कट किया ना सिधर से इस तरह से चोटा साइट करते हैं ताकि स्लीज सेंटर में बैच सकें तो फ्रेंच अल्मोस्ट हमारा ट्रेंच कोट बनने वाला है थोड़ी देर में तो प्लीज हमारे कॉंटेस्ट को याद रखिएगा जिनरेसली कमेंट कीजिएगा हमारे वीडियोस पे और प्राइजस विन कीजिए गोरी सिर्ण विन कीजिए विन कीजिए बुच का प्लाइखिएगा हमारे इद हमारे हमारे को इस सकेंने गञा Tippने से प्लाइभ स्ली हमारे ट्रेयोस। अब आगे के पिक्चर में आप देख सकते हो कि मैंने पहना है देखिए फ्रेंड इस तरह से हमारा ट्रेंच को ट्रेडी हो गया है प्लीज कमेंट कीजिए कैसे लग रहा है अमेजिंग ना थैंग गॉड